ऐसा लगता है दुनिया चीन से पार पाना चाहती है, क्योंकि चीन एक ऐसा देश है जो पूरी दुनिया के लिए मुसीबत बन सकता है। उदाहरण के लिए आप एशिया को ही देख सकते हैं, जहां चीन के ज़्यादातर पड़ोसी देश उससे परेशान हैं। और तो और जिस तरह चीन की विस्तारवादी नीति रही है, उससे तो आधी दुनिया परेशान है। और अब यही विस्तारवाद एशिया अफ्रीका से बढ़ते हुए Europe में दाखिल हो चुका है, जिससे अब यूरोपीय संघ भी इससे परेशान हो चुका है। और अब चीन की गुंडई को लेकर यूरोपीय संघ भारत पर नजर गड़ाए बैठा है। दरअसल यूरोपीय संघ चाहता है कि भारत Indo-Pacific में चीन के दबदबे का मुकाबला करने के लिए 27 नेशनल फाइनेंशियल ब्लॉक में शामिल हो। यहाँ हम बता दें कि France, जिसने पिछले ही महीने यूरोपीय संघ की अध्यक्षता संभाली थी, वो Indo-Pacific क्षेत्र में पारदर्शी वित्तीय पोषण सुनिश्चित करने के लिए भारत के साथ काम करना चाहता है। दरअसल France के एक टॉप डिप्लोमेट ने कहा है कि यूरोपीय संघ ने यह नोटिस किया है कि चीन इस क्षेत्र में बड़ी संख्या में परियोजनाओं को फाइनेंस करने के लिए अपने ही कर्ज जाल का उपयोग कर रहा है और इसी पर लगाम कसने के लिए 27 नेशनल ब्लॉक ने अपने स्वयं के ट्रांसपेरेंट और ग्रीन फाइनेंसिंग इनिशिएटिव की घोषणा की है, जिसमें भारत एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। और सरकारी आंकड़ों से यह पता चलता है कि अप्रैल 2021 के अंत तक श्रीलंका के 35 बिलियन डॉलर के विदेशी कर्ज में चीन का लगभग 10% हिस्सा था। और जिन प्रमुख परियोजनाओं को चीन ने वित्तीय पोषित किया है उनमें हम्बनटोटा बंदरगाह है, जिसे चीन ने 99 साल के लिए लीज पर लिया है, और 660 एकड़ भूमि पर एक विशेष आर्थिक क्षेत्र जिसे कोलंबो पोर्ट सिटी कहा जाता है, वो भी इस लिस्ट का हिस्सा है। अब यहाँ इन विशाल परियोजनाओं ने रणनीतिक विशेषज्ञों के बीच चिंता पैदा कर दी है। यदि ऐसा ही कुछ Indo-Pacific क्षेत्र में होता है तो ये चीनी प्रभाव को बढ़ाने का काम करेगा, जो किसी के लिए भी अच्छा नहीं होगा। यहाँ France के राजदूत लैलिन ने कहा है कि Indo-Pacific क्षेत्र में भारत, France और यूरोपीय संघ के लिए सर्वोच्च प्राथमिकता है। फ्रांसीसी राजदूत ने यह भी कहा है कि Indo-Pacific क्षेत्र में France के पास लगभग 8000 सैनिक हैं। और यहाँ ये ध्यान रखना उचित है कि France हिंद महासागर में मेडागास्कर के पास Reunion Island, Comoros Island, Crozet Island, Kerguelen Island, Saint Paul Island और एम्स्टर्डम आइलैंड सहित कुछ रणनीतिक द्वीपों का मालिक है। इससे आप समझ सकते हैं कि यहाँ France खुले दिल से अपना समर्थन मांग रहा है और यहाँ France ने यह साफ संकेत दिया है कि चीन के खिलाफ इन द्वीपों का इस्तेमाल भी करना पड़े तो उनके द्वार खुले हैं। अब यहाँ पर जिस तरह France समेत पूरा यूरोपीय संघ भारत से उम्मीद लगाए बैठा है, वो ये साफ बताता है कि भारतीय रणनीति के आगे कोई टिक नहीं सकता है।